हेलो नमस्ते परणाम सलाम आपके अपने यूटियूब चैनल और टेकीजी पर स्वागत है दोस्तों केटीम ने 390 एडवेंचर एक्स को भारत में लॉंच कर दिया है इसे 2.9 असी लाक रुपे एक्सोरूम दिल्ली की कीमत पर लाया गया है पुराने मॉडल के मुकाबले केटीम 390 एडवेंचर एक्स की कीमत करीब 58,000 रुपे तक कम हुई है बताते चलने की केटीम 390 एडवेंचर एक्स केटीम 250 एडवेंचर मॉडल के मुकाबले सिर्फ 36,000 रुपे अधिक है कीमत कम करने के लिए कमपणी ने 390 Adventure X में कई electronics हटाए हैं जिसमें Quick Shifter Corning ABS War Traction Control हटाए हैं KTM 390 Adventure X Dual Channel ABS के साथ आता है जिसमें Rear ABS को बंद करने का भी विकल्प दिया जाता है इसमें Full LED Lighting Dual Channel ABS Off Road Mode के साथ Slipper Clutch 12W का SUV सॉकेट दिया गया है इसमें TFT डिस्प्ले की जगा LCD Dashboard दिया गया है इसका Hardware Standard Version के समान रखा गया है सस्प्रेंसम के लिए सामने 47 Mimi का Front Focus वो पीछे 10 Step Adjustable WP Rear Mono Sock दिया गया है ब्रेकिंग के लिए 390 Adventure X में सामने 320 Mimi का Single Disc Break वो पीछे 230 Mimi Single Rotor दिया गया है इस बाइक में 14.5 लिटर का Fuel Tag दिया गया है तथा इसका वोजन 177 किलो ग्राम है KTM 390 Adventure X को दो रंग विकल एलिटिक गुलू और टार्क लेवानो वेल्क में उपलब्द कराया गया है इंजन की बात करें तो इसमें 373.87 CC Single Cylinder Liquid Pulled वाला इंजन 12 Overhead Camsoft के साथ दिया गया है यह इंजन 9000 RPS पर 42.9 BHP का Power वो 7000 RPS पर 37 Nm का टार्क प्रदान करता है इसमें 6-speed gearbox दिया है यह इंजन IDE वो BS6 Phase 2 के अनुसार है KTM 390 Adventure के Fully Loaded वर्जन को 3.37 लाग डुप्रे की कीमत पर उपलब्द कराया गया है कमपनी की Adventure Series भारत में Adventure के दिवानों के बीच खुब लोग प्रिया है और 390 मॉडल की बिगडी को बहतर करने के लिए इसके नए variant को लाया गया है कमपनी ने साल के सुरुवात में 10 लाग बाइक तैयार करने का कृतिमान पार किया है यह 10 लाखवी Motorcycle KTM 390 Adventure थी यहां बाइक कमपनी का एक ऐसा सेगमेंट में से है जिसके लिए इसे विश्वस्तर पर जानात जाता है आज के लिए बस इतना ही अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें सेयर करें कमेंट करें और अपने चैनल को सब्सकाइब करना ना भूलें मिलेंगे कुछ और नए वीडियो के साथ तब तक आप देखते रहिए और टेक कीजिए जय हिंद जय विहार